Welcome दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे सोशल मीडिया की वायरल खबरें। खबरें जुड़ी हुई है विराट कोहली और गौतम गंभीर के बीच जो कल हुआ है। सोशल मीडिया पर अभी क्या चल रहा है अपडेट शेयर करेंगे पूरा मामला। और साथ ही साथ द केरला स्टोरी के हवाले से अपडेट है। कुवैती लेखक का ये कहना है कि जैसे इलेक्शन की डेट्स करीब आती हैं, ऐसे प्रोपेगेंडा मूवीज आनी शुरू हो जाती है। और जो छोटे बड़े अपडेट्स अमूमन अपने शो में हम करते हैं, आपके साथ शेयर करेंगे इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहली जो अपडेट है वो असल कल के मैच से जुड़ी हुई है, जहां आरसीबी और एलएसजी यानी बैंगलोर वर्सेस लखनऊ के बीच मैच था। लखनऊ के कोच है गौतम गंभीर, वैसे प्लेयर नहीं है वो, कोच है वो, लेकिन वो कोच वाली हरकत तो बिल्कुल नहीं कर रहे थे, क्योंकि मैच के एंडिंग होते होते तक जब प्लेयर्स एक दूसरे से हाथ मिला रहे थे तो ये एक दूसरे से सर मिला रहे थे। अपडेट जो है वो सत्रहवें ओवर से आई, जब नवीन और विराट कोहली के बीच में कुछ कहीं अनसुनी हो गई। उसके बाद के एल राहुल ने दोनों को मिलाने की भी कोशिश करी मैच के दौरान, लेकिन वो होता दिखा नहीं। अब बैंगलोर ने टारगेट दिया था 126 का, लखनऊ चेज नहीं कर पाई, 108 में सिमट गई। अब मैच खत्म होने के बाद प्लेयर्स एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं तो वहीं मेयर्स जो है वो विराट कोहली से बात करने लगते हैं, लेकिन अचानक से गौतम गंभीर आते हैं और आ करके मेयर्स को अपने साथ लेकर जाने लग जाते हैं। ये देख करके सोशल मीडिया पर यह कहा जा रहा है कि गौतम गंभीर ने विराट कोहली को यह जवाब दिया है कि पहले तमीज सीखो, क्योंकि कोहली ने गौतम की इस हरकत पर पूछ लिया कि ये क्या तरीका है, जैसे वो बचपन में नहीं करते थे हम, उससे बात नहीं करोगे उस टाइप का, कुछ उस टाइप का एटीट्यूड गौतम गंभीर का, जो कि भाजपा सांसद भी है, कुछ उस तरीके की हरकत उनकी देखने को मिली जिस पर सोशल मीडिया पर काफी भारी आलोचना हुई गौतम गंभीर की। मामला इतना बिगड़ गया कि दोनों आपस में भिड़ने लग गए, सर से सर मिलाने लग गए। सोशल मीडिया पर कहा जाने लगा कि जैसी करनी वैसी ममता कुलकर्णी, वैसी भरनी। असल मामला है कि जिस तरीके से गौतम गंभीर ने बैंगलोर में जब मैच था तो बैंगलोर ऑडियंस को चुप कराने की कोशिश करी थी कुछ इस तरीके के जेस्चर के साथ। तो कहा जा रहा है कि विराट कोहली ने जब ये किया तो शायद गौतम गंभीर इस बात से भड़क गए उनके ऊपर, जिस वजह से ये सारे काम को अंजाम होता हुआ हमने देखा। लखनऊ सुपर जायंट्स के कोच की इस हार पर सोशल मीडिया पर यह कहा जाने लगा कि ये एटीट्यूड बिल्कुल भी अच्छा नहीं है कि हार के बाद आप इस तरीके की मुठभेड़ करें, और कहा जाने लगा कि गौतम गंभीर को चाहिए मेंटल थेरेपी की जरूरत है। सोशल मीडिया पर यह भी कहा जाने लगा कि गैंग ऑफ वासेपुर पहले थी, 2012 में भी कुछ इस तरीके के हालात हुए थे दोनों के बीच, और ये gang of Wasseypur part two है। सोशल मीडिया पर मीम्स की बाढ़ आ गई। कोलकाता पुलिस की तरफ से कुछ इस तरीके के मीम्स बना बना करके अवेयरनेस फैलाया जाने लग गया। अब जिनको हिंदू मुसलमान करना था उन्होंने देखा कि मामला गौतम गंभीर से हटा करके नवीन पर लाना होगा, तो सोशल मीडिया पर कुछ इस तरीके के पत्रकार विराट कोहली और नवीन के दोनों के बीच के इंस्टाग्राम स्टोरी शेयर करने लग जाते हैं कि कुछ तो हवा मिले, लेकिन अभी तक वैसी कोई हवा नहीं है। लेकिन हाँ, ये बताते कि सोशल मीडिया पर ट्रेंड जरूर कर रहा है। लेकिन एक बात समझ नहीं आ रही कि नवीन को इतना एटीट्यूड किस बात का है। विराट कोहली जैसे प्लेयर के साथ कुछ इस तरीके का एटीट्यूड बिल्कुल भी इंडियन सपोर्टर्स को ना पसंद आया है और ना ही आ सकता है, क्योंकि वो सीनियर है। और जिस तरीके के एटीट्यूड नवीन दिखा रहे थे उससे ऐसा लग रहा था कि वो अपने आप को कुछ और ही समझ रहे हैं। दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर द केरला स्टोरी काफी वायरल है। कुछ महीनों पहले टीजर आया था, टीजर देख करके समझ में आ रहा था कि जो एक्ट्रेस है, लीड एक्ट्रेस, वो पिक्चर के टीजर के अंदर ये बताने की कोशिश कर रही थी कि उनका नाम जो है वो पहले शालिनी था और उसके बाद उनका नाम फातिमा हो गया है। और कुछ इस तरीके की बातें आ रही थी कि लगभग बत्तीस हजार महिलाओं को कन्वर्ट करके उनको दूसरे मुल्कों में भेजा जाता है आतंकवादी गतिविधियों में हिस्सा लेने के लिए। अब सोशल मीडिया पर जो टीजर आया और अभी कुछ दिनों पहले ट्रेलर आया, अब ट्रेलर को देखने के बाद ये सच हो जाता है कि पिक्चर जो बनाई गई है वो इसी इंटेंशन के साथ बनाई गई है कि ये बताया जाए कि कैसे धर्म परिवर्तन के नाम पर महिलाओं का धर्म परिवर्तन कराने के बाद उनको दूसरे मुल्कों में भेज दिया जाता है आतंकवादी गतिविधियों को करने के लिए। और ये साफ हो जाता है कि उस पूरे प्रोपेगेंडा को दिखाने की कोशिश की जा रही है कि कैसे ये सब कुछ होता है। लेकिन क्या जो पिक्चर के अंदर या ट्रेलर के अंदर दिखाया जा रहा है वो प्रोपेगेंडा है, क्योंकि सोशल मीडिया पर भारी आलोचना हो रही है। यहाँ अदा शर्मा जो कि लीड एक्ट्रेस है, उनका ये कहना है कि इस पिक्चर को देखा जाए, काफी मेहनत करी है। तो वहीं लोगों का उनसे ये सवाल है कि बत्तीस हजार लड़कियों का धर्म परिवर्तन करा दिया गया है और एक भी एफआईआर नहीं है। यानी कैसे माँ बाप होंगे कि जिनकी घर से बेटियां नहीं है, गायब है बेटियां, और कोई मामला दर्ज नहीं करवा रहा। सोशल मीडिया पर जो है वो भारी आलोचना देखने को मिली। यहाँ पर कुवैत के लेखक है, उनका कहना है कि जैसे जैसे इलेक्शन डेट करीब आती है वैसे वैसे प्रोपेगेंडा शुरू हो जाता है इंडिया में मुसलमान और इस्लाम के खिलाफ। पहले आई द कश्मीर फाइल्स, अब जो है द केरल स्टोरी आ गई है। यहाँ आपको बता दें कि जो डायरेक्टर है मूवी के सुदीप्तो सेन, उनके पास ये प्रूफ नहीं है कि वो बता सकें कि ये बत्तीस हजार लड़कियों का उनके पास कोई आंकड़ा हो। ये रिपोर्ट उनके पास नहीं है, क्योंकि ऑल्ट न्यूज ने इससे पहले भी इसका एक्सपोज किया है, यानी कुछ महीने पहले जब टीजर लॉन्च हुआ था तभी एक्सपोज किया था ऑल्ट न्यूज ने, और पूरी जानकारी हासिल करने की कोशिश करी थी ये पता लगाने के लिए कि ये बत्तीस हजार आंकड़े आए तो आए कहाँ से। सोर्सेस की माने तो जो डायरेक्टर साहब हैं सुदीप्तो सेन, उन्होंने दो सीएम, एक्स सीएम केरल के कोट किया उनको। एक सीएम का बयान ये था कि 2006 से 2012 के बीच लगभग 25 से 2600 लड़कियों का धर्म परिवर्तन हुआ है इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक। और वहीं दूसरी तरफ जो दूसरे एक सीएम है उनके मुताबिक उनके बयान को जो कोट किया है वो ऐसे किया है कि बहुत जल्द जो है वो केरल एक इस्लामिक स्टेट बन जाएगा। अब ये दो बयानों के अंदर जो है ना आईएसएस का जिक्र है, ना लड़कियों को अफगानिस्तान और सीरिया भेजने का कोई जिक्र है, लेकिन पिक्चर के अंदर ये सब कुछ बोला गया है। सोशल मीडिया पर इसी की आलोचना हो रही है कि बत्तीस हजार जो आंकड़े बताए गए हैं वो सामने रखे जाएं। अब ऐसा नहीं है कि धर्म परिवर्तन केरल में होता नहीं है, होता है, लेकिन जो आंकड़े आप बता रहे हैं वो पेश किए जाए। तो सोशल मीडिया पर इन चीज़ों की मांग जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है, मांग कर रहे हैं लोग। और साथ ही साथ अब तो इनाम भी सामने रख दिया गया है एक करोड़ का। बताया जा रहा है कि अगर कोई प्रूफ कर दे कि बत्तीस हजार केरलिट्स कन्वर्ट करके सीरिया भेज दिए गए हैं तो उन्हें एक करोड़ का इनाम दिया जाएगा। लेकिन अभी कहानी में एक नया मोड़ आया है। कुछ महीने पहले, यानी लगभग सात महीने पहले, जो पिक्चर ये बता रही थी कि बत्तीस हजार लड़कियों के साथ ये हुआ है, अब उन्होंने अपने उसी टीजर के डिस्क्रिप्शन को चेंज करके तीन लड़कियों का जिक्र कर दिया, यानी बत्तीस हजार से अब तीन लड़कियों की कहानी इस पिक्चर में बताई जा रही है। सोशल मीडिया पर लगातार द केरल स्टोरी की बाइकआउट और बैन की मांग चल रही है, बताते हुए कि पहले बताया बत्तीस हजार, फिर कर दिया तीन, उसके बाद कोई इसका प्रूफ भी नहीं है कि बत्तीस हजार के आंकड़े आए तो आए कहां से। लगातार सोशल मीडिया पर ये पिक्चर जो है वो विवादों में घिरती हुई दिख रही है। साथ ही साथ बता दें कि गोदी मीडिया किस तरीके से रिपोर्टिंग कर रहा है ये बता पाना बहुत मुश्किल है, उनके सोर्सेस तो वो भी नहीं बता सकते, यानी खबर कहीं की उठा के कहीं चिपका देंगे, मामला कहीं का होगा कुछ बता देंगे। एक्स मुस्लिम है, पाकिस्तान में रहते हैं, नाम है हारिस सुल्तान। इन्होंने एक पोस्ट कर दिया जिसके अंदर उन्होंने एक फोटो शेयर किया जिसके कबर के ऊपर जो है वो ग्रिल लगी हुई है, और उन्होंने कुछ अपनी कमेंट्री के साथ ये बताने की कोशिश करी कि पाकिस्तान में मुर्दा यानी डेड बॉडीज के साथ, यानी महिला डेड बॉडीज के साथ सेक्स किया जाता है जो कि मुर्दा है। तो इस अपडेट पर सोशल मीडिया पर कई मीडिया आउटलेट्स ने, ऑनलाइन सब ने इसको रिपोर्ट किया और बताया कि किस तरीके से पाकिस्तान में मुर्दे मुर्दा औरतों के साथ भी सेक्स हो रहा है, जिससे परिवार डर गया है और उन्होंने कुछ इस तरीके की जालियां लगा दी खबरों के ऊपर ताकि कोई उनकी बच्चियों का बलात्कार ना कर सके जो कि पहले से ही मर चुकी हैं। और न्यूज़ के मोहम्मद जुबैर ने एक पूरी रिपोर्ट पेश करी सामने और इस पूरे मामले को बताया कि पाकिस्तान का नहीं हैदराबाद का है, जहां जो करीबी लोग होते हैं वो ऐसा करते हैं कि जब उनको पता चलता है कि कुछ लोग जो है वो एक कब्र के ऊपर दूसरे को दफना देते हैं, क्योंकि कब्रिस्तान में ऐसा ही होता है कि अगर कुछ महीने या साल गुजर जाते हैं तो लोग एक के ऊपर एक को दफना देते हैं जगह की कमी होने की वजह से। लेकिन कुछ करीबी करीबी लोग हैं, उन्होंने ऐसा किया कि उनके कुछ करीबी लोग दफन है, उसके ऊपर जाली लगा दी ताकि वो गंदा कचरा कुछ गंदगी ना फैलाए वहाँ।
एक के ऊपर एक कवर न कर दें, इस वजह से इसके पीछे कोई रेप का या कोई पाकिस्तान की कोई ऐसी अपडेट नहीं है। सोशल मीडिया पर भारी फजीहत जो है गोदी मीडिया की होती हुई देखी कि किसी मामले को किसी से जोड़ने की कोशिश करी। अब सोशल मीडिया पर मांग हो रही है गोदी मीडिया से कि वो माफ़ी कब मांगेंगे, क्योंकि हारिस सुल्तान तो माफ़ी मांग चुके हैं जुबैर से। तो ये अपने आप में शर्मनाक है कि वहीं के रहने वाले कुछ ऐसी फर्जी खबरों को जो है वो फैलाते हैं और अभी जब वो माफ़ी मांगते हैं तो इसके बाद प्रोपागेंडा ये होने लग जाता है मोहम्मद जुबैर के ख़िलाफ़। यहाँ आपकी स्क्रीन पर ये सैयद रिजवान अहमद है, ये भाजपा के स्पोक पर्सन हैं और किस तरीके से इन्होंने एक एडिट करके, ये जुबैर बता रहे हैं कि एडिट करके उन्होंने शहबाज शरीफ का बयान शेयर कर दिया, जिसके अंदर शहबाज शरीफ जो है वो मोहम्मद ज़ुबैर यानी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद ज़ुबैर की तारीफ़ कर रहे हैं, जबकि ये एडिटेड है, जिस पर मोहम्मद ज़ुबैर बताते हैं कि ये एडिटिंग करके ऐसे ही दिखाने की कोशिश की जा रही है कि किस तरीके से पाकिस्तानी समर्थन जो है वो मोहम्मद ज़ुबैर के पास है और वहाँ के लोग कैसे उनको सपोर्ट करते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ शेयर कर दें आपके साथ आपकी स्क्रीन पर सोशल मीडिया पर एक वीडियो जम करके वायरल हो रही है, जहाँ एक गरीब जो है वो मांग रहा है और उसका एक्सपोज ऐसे होता है कि जब वो मांग रहा होता है तो वहाँ लोग उससे पूछते हैं और उसकी शर्ट जब खींचते हैं तो पता चलता है कि वो लूला नहीं है, लूला बन के मांग रहा था। तो जब वहाँ की जनता फिर जाती है उससे तो देखती है कि वो अपने कपड़े के अंदर हाथ को रख करके भीख मांग रहा है और टोपी लगाया हुआ है। सोशल मीडिया पर लोग एक्सपोज करने लग जाते हैं, कहते हुए कि हर जगह हर शहर में ऐसे जिहादी मिलेंगे। अल्लाह ताला के नाम पर क्या अब्दुल भीख भी नहीं मांग सकता? हाथ काटना ज़रूरी नहीं, छुपा के एक्टिंग तो कर सकता है। यानी जिस शख्स को बताया जा रहा है कि वो अब्दुल है और अल्लाह के नाम पर भीख मांगता है, लेकिन झूठ झूठ दिखाने की क्या कोशिश कर रहा है कि वो लूला है, जबकि लूला नहीं है, उसका हाथ है, दोनों सलामत है, लेकिन वो दिखा ऐसे रहा है कि वो लूला है, तो क्या वो भीख नहीं मांग सकता? सोशल मीडिया पर लोग पोल खोल देते हैं, कहते हुए कि मामला राजस्थान का है और जिस लड़के के बारे में अल्लाह का नाम और मुसलमानों से जोड़ने की कोशिश की जा रही है उसका नाम बिरजू है। सोशल मीडिया पर सारी अपडेट्स काफ़ी वायरल हैं। आपकी अपनी क्या राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलूंगा आप सभी से अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।